कोरोना के आकड़े जिस तरह से देश में बढ़ रहे हैं वे काफी चिंता जनक है इसलिए बुंदेल खंडी उसकी टीम ने जब लॉकडाउन के चौते दिन का जायजा लेने के लिए शहर की गलियों में गई दी तो उस समय हमने देखा कि लोग अभी भी सजग नहीं है बड़ी मात्रा में लोग घरों के बाहर गलियों में निकले हुए दिखे अर्थाक अपनी मनमानी करने पर अमादा रहे इसी बीच हमने देखा कि कोरोना नामक इस वैश्विक महमारी से निपटने के लिए जहां एक और बांधा डियम के निर्देश पर पनमाकर चराह सबजी मंडी में फायर ब्रिगेड वैंड के माद्यम से दवा का छिड़काओ किया जा रहा था जिसे लोग तमाश बीन बनकर देख रहे थे वही कुछ वीडियो बना रहे थे जो वाकई चिंता का बश्य था इसके बाद बेवज़े बाहर घूमने वालों पर पुलिस ने लाठी भी बरसाई लेकिन कुछ लोग ऐसे भी दिखाई दिये जो वाकई लॉकडाउन को अपने ही तरीके से पालन कर रहे थे बैंक आउ बडोदा के सामने वाली गली के बाशिंदे तो अपनी गली का बकाईदा वेरिकेटिंग किये हुए थे यहां रहने वाले जीतू और अनिल ने बताया हम इस गली में किसी भी बाहरी व्यक्ति को नहीं आने देते इसलिए हमने गली के बाहर वेरिकेटिंग लगा रखी है सोशल डिस्टेंसिंग के साथ लोगों का सामुहिक प्रयासी कोरोना वाइरस महामारी को रोक पाएगा अधिकांश लोग समझ चुके हैं लेकिन कुछ लोगों को समझना अभी भी बाकि है लेकिन इसमें जितनी देर करेंगे उतना ही हम पिछड जाएंगे लेकिन उसके बाद जब आज लोगडाउन के साथवे दिन का जाजा लेने बुंदेलखन निउस की टीम एक बार फिर जब शेहर की गलियों से होते हुए के नदी तक का सफर तै किया तो हमने देखा कि लोग तो काफी हद तक सजग हुए हैं दिनained बार kविए bırakекс फिर ने सप्वर फिर frågor का सफर से हुए हैं कर दो कर दो कि नहीं हां। झाल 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 झाल